अगर आपके पास रखी हुई है पुरानी बिंदी यूज करी हुई या फिर बिंदी के खाली पत्ते, तो आज की वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। बहुत ही अच्छे से टिप्स आज मैंने फ्रेंड्स शेयर किए हैं, क्योंकि आज पुरानी बिंदी के मैं बहुत सारे आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो हम माथे पर लगाने के बाद उतार देते हैं। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है फ्रेंड, आप एक बार देख लेंगे तो आप कभी भी पुरानी बिंदी को नहीं फेंकेंगे, ये मैं आपसे कह सकती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये मैंने इस तरीके से बिंदी ली हुई है। तो ये बिंदी ऐसी है जो मैं यूज करती हूँ तो वो एक साइड पैकेट में लगाती रहती हूँ, या फिर आपके पास खाली पैकेट हैं इस तरीके से बिंदी के, वो भी आपको ले लेने हैं, उनको भी आप बिल्कुल मत फेंकिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इन खाली पैकेट्स के और इन पुरानी बिंदियों के आज जो मैं आइडिया शेयर कर रही हूँ आपको काफ़ी पसंद आने वाले हैं। क्या क्या मैं इनसे बनाऊंगी और कैसे कैसे मैं इनको यूज करती हूँ वो आपको यहाँ पर वीडियो में पता चल जाएगा। काफ़ी सारे आइडिया आज आपके लिए लेकर आई हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहला आइडिया आज मैं शेयर करूँगी ये खाली पैकेट को लेकर। जब भी हमारी बिंदी खाली हो जाती है तो ये पैकेट हमारे जो खाली होते हैं उसको हम सीधा डस्टबिन में फेंकते हैं। लेकिन देखिए फ्रेंड, अगर हम चाहें तो इनसे भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्राफ्ट बना सकते हैं, DIY बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इनकी जो पिन लगी हुई है ना, इन पिन को निकाल देती हूँ। ये देखिए मैंने पिन तो इसमें से निकाल दी है। अब हम करेंगे क्या, इसको मतलब कि मैं थोड़ा सा कट करूँगी। इसका जो ये कटिंग वाला पार्ट है ना, ये हॉल थोड़ा सा मैं और बड़ा कर दूँगी। ये देखिए इस तरीके से। तो ये आपको भी काट लेना है। जीरो कॉस्ट में सारे आइडियाज़ होने वाले हैं फ्रेंड, आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होगा। प्लस आपकी जो बेकार बिंदियाँ हैं यूज करी हुई, उनको आप दोबारा से रियूज कर पाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो मेरे पास एक ही कलर की बिंदी है तो मैं एक ही कलर की बिंदी यूज कर रही हूँ। अगर आप कलरफुल बिंदी लगाती हैं तो आप कलरफुल बिंदी ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसकी कटिंग तो कर ली है। अब देखिए फ्रेंड, आप यहाँ पर पेंट भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास ये कलरफुल टेप थी तो मैं ये टेप ले लेती हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने ब्लू कलर इस टेप का लिया है और मैं इस तरीके से इस पर चिपका दे रही हूँ। बनने के बाद इतना खूबसूरत लगता है फ्रेंड, जब आप बनाएंगे और इसे यूज करेंगे तो जो भी देखेगा वो वाह तो कहने वाला ही है, क्योंकि ऐसे ऐसे जो आइडियाज़ होते हैं ना वो जल्दी से हर किसी के दिमाग में तो आते ही नहीं हैं। ये देखिए दोनों तरफ से मैंने ये टेप लगा दी है, कुछ इस तरीके से इसका लुक आ जाएगा। लेकिन मैं क्या करूँगी, इसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट जो है ना वो मैं काट करके निकाल दूँगी। देखिए साइड से जो किनारे बची हुई है ना, इसको मैं काट करके निकाल दूँगी। चाहे तो आप इस पर दूसरा टेप भी लगा सकते हैं, यानी कि दूसरे कलर का टेप भी लगा सकते हैं। तो लेकिन मैं काट करके हटा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, इतना तो ये हमारा बन गया है। अब हम करेंगे क्या, हमको लेनी है बिंदी। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास एक ही कलर की बिंदी है तो मैं यही यूज कर रही हूँ। अब देखिए चौड़ी वाली बिंदी है ये, तो ये बिंदी ख़राब है, बिल्कुल किसी भी काम की नहीं थी, एक्सपायर बिंदी थी, ये लगाने लायक माथे पर नहीं थी और यूज करी हुई बिंदी भी थी इसमें से। तो मैं लगा के रख देती हूँ पत्ते में, इधर उधर फेंकती नहीं हूँ, क्योंकि कुछ लेडीज़ों की आदत होती है वो आईने पर लगा देती हैं, दीवारों पर लगा देती हैं, बाथरूम में लगा देती हैं या कहीं पर भी लगा देती हैं। तो लगाने से अच्छा है आप किसी भी पैकेट में, खाली पैकेट में उतार कर स्टोर करते रहिए इस तरीके से। देखिए तो यहाँ पर मैं आप करूँगी क्या, जो इसकी खाली वाली साइड थी ना, यहाँ पर ये बिंदियाँ लगा दे रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ये तो आप इतना तो कर ही लेंगे।
और बनने के बाद तो बहुत ही सुंदर लगने वाला है। तो इस तरीके से मैं इस पर बिंदी लगा देती हूँ, या आपके पास कलरफुल बिंदी है तो भाई और भी सोने पे सुहागा हो जाएगा, फिर तो और भी खूबसूरत बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, अब इन बिंदियों को तो मैं फेंक ही देती, क्या करती, फेंकना ही था, सोचा चलो इससे कुछ DIY बनाते हैं घर के लिए। तो ये देखिए हमारा ये बन के तैयार हो गया है। तो थोड़ा सा मैं सेट कर लेती हूँ इन बिंदियों को ताकि ये अच्छे से इक्वली लग जाएँ। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से थोड़ा सा मैं सेट कर लेती हूँ। ये हमारा बन गया बहुत ही खूबसूरत सा एक क्या फ्रेम। हाँ फ्रेंड, सही समझे हो, ये हमने एक फ्रेम बनाया है। तो आप इस पर छोटी बिंदी भी लगा सकते हैं, तो मैं छोटी बिंदी भी लगा देती हूँ जहाँ पर मैंने टेप लगाई थी, थोड़ा सा इसका लुक और अच्छा लगने वाला है। ये देखिए इस तरीके से यही सब चीज़ें मार्केट में मिलती हैं ना हमें पैसों में, तो हम फटाफट खरीद लेते हैं बिना ये सोचे समझे कि हम इसे घर पर भी तैयार कर सकते हैं। क्योंकि मॉल की जो चीज़ें मिलती हैं पैसे देके खरीदते हैं तो बड़ा सुकून मिलता है सभी को, लेकिन घर में अगर बना लें तो उससे ज़्यादा सुकून मिल सकता है फ्रेंड मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए, अब आपके कोई भी बच्चे का फ़ोटो हो या आपका फ़ोटो हो तो वहाँ आपने इसमें लगा देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं डबल साइड टेप का यूज कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से हम करेंगे क्या, यहाँ पर ये फ़ोटो चिपका देंगे। ये देखिए इस तरीके से, ताकि ये फ़ोटो निकले ना यहाँ से, आराम से इसमें लगा रहे। ये देखिए फ्रेंड, लग रहा है ना कितना यूनिक लग रहा है, एक मिनी सा छोटा सा हमारा एक फ़ोटो फ्रेम बन के तैयार हो चुका है। बस पीछे की साइड से भी मैं टेप इसमें लगा देती हूँ ताकि ये खुले ना। जब आपको ज़रूरत हो इसे खोलने की तो आप खोल भी सकते हैं, फ़ोटो चेंज भी कर सकते हैं, दूसरा फ़ोटो लगा सकते हैं इसमें। तो कैसा लगा आइडिया फ्रेंड, कुछ हटके है ना, कुछ यूनिक लगा ना? मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा था ये, आशा करती हूँ आपको भी अच्छा लगा होगा। बस आप इसे चाहे कहीं पे भी रख लीजिए या फिर आप क्या कीजिए, इसे दीवार पे भी चिपका सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दीवार पर भी चिपका कर दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैंने इस पर डबल साइड टेप लगा दिया है इसके बैक साइड में, और यहाँ पर मैंने दीवार में भी लगा दिया है। अब देखिए फ्रेंड कितना सुंदर सा हमारा फ़ोटो फ्रेम बनके तैयार हो चुका है जीरो कॉस्ट में। आशा करती हूँ ये टॉपिक आपको पसंद ज़रूर आया होगा। अब इसका अगला आइडिया फ्रेंड, ये तो बहुत अच्छा होने वाला है। वैसे तो ये काफ़ी बंदों को पता होगा, लेकिन चलो शेयर कर देते हैं, जिनको नहीं पता है उनको भी पता चल जाएगा। अब ये खाली पैकेट है, इसका यूज मैं कैसे करूँगी, सबसे पहले तो ना मैं इसे नीचे से क्लोज करूँगी। ये देखिए, तो मैं यहाँ पर टेप लगा देती हूँ। अगर आपके पास स्टेपलर है तो आप स्टेपलर से पिन भी इसमें लगा सकते हैं, यानी कि आपको नीचे से क्लोज करना है, बस इतना ही आपने करना है। तो यहाँ पर मैं इसे क्लोज कर दी हूँ फ्रेंड। ये देखिए नीचे की तरफ से ये बंद हो चुका है बिल्कुल। ये देखिए इस तरीके से एक तरफ से तो हमने इसे बंद कर दिया है, और जो इसका एक साइड है ना, ये वाला हमने ओपन रखा है, ये खुला रखा है। ये देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा सा आपका एक ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो चुका है, जिसे आप यूज करेंगे कैसे, जैसे आपके घर में कार्ड होते हैं, आप कहीं बाहर जाते हैं तो कार्ड रख के ले जाते हैं पर्स में, और फिर वो इधर उधर रहते हैं ना, एक साथ मिलते भी नहीं और हम खोजते रहते हैं। तो आप इस तरीके से इस पैकेट के अंदर अपने सारे कार्ड वगैरह रख के रख सक ले जा सकते हैं, जो इम्पोर्टेंट आपके कागज़ या कार्ड होते हैं, और जब आपको ज़रूरत हो तो आप यहीं से निकाल कर यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से छोटे पर्स में भी आप इसे इजीली रख पाएंगे। देखिए फ्रेंड, आपके जो कार्ड है ना इधर उधर बिखरे बिखरे नहीं रहेंगे। तो आशा करती हूँ ये वाला टॉपिक भी आपको अच्छा लगा होगा फ्रेंड। तो आप इस तरीके से भी खाली बिंदी के पत्ते को यूज कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा सा टॉपिक मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। अक्सर होता है क्या, हम कहीं शादी पार्टी में जाते हैं तो होता यह है कि हमें जैसे ड्रेस पहननी पड़ती है, बदल बदल के हम पहनते हैं, तो हमारे पास ना कभी-कभी उस कलर के कंगन बैंगल्स वगैरह नहीं होते हैं। तो आप उस टाइम पे ना जुगाड़ कर सकती हैं फ्रेंड। जैसे आपके पास कलरफुल बिंदी है या फिर इस तरीके से अगर आपको मेहरून कलर चाहिए होगा तो आप मेहरून कलर की या लाल कलर की बिंदी इसमें लगा सकती हैं अपने कंगन में, और बहुत ही सुंदर सा ये लुक देता है फ्रेंड, आपकी ड्रेस से बिल्कुल एकदम मैच कर जाएगा। तो ये आइडिया फ्रेंड मेरा पर्सनली है, तो मैं ना यूज कर लेती हूँ फ्रेंड। जैसे ज़रूरत पड़ती है तो मैं पैसे लगाने से बचती हूँ और सोचती हूँ कि चलो कुछ ना कुछ नया ट्राई कर लें, कुछ ऐसा कर लें कि हमारा काम भी हो जाए और हमारे पैसे भी ना लगे। तो देखिए फ्रेंड, इमरजेंसी में अगर कभी आपको मैच करते हुए बैंगल चाहिए हो अपनी ड्रेस से तो आप इस तरीके से बिंदी का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जैसे मैंने ये लगा ली है, तो अब अगर मैं इसे मेहरून ड्रेस के साथ पहनूंगी तो ये बहुत अच्छे से जाएंगे, यानी कि बहुत अच्छे से ये मैच करेंगे। अगर आपके पास बिंदियाँ थोड़ी सी डिजाइन वाली हैं, स्टोन वाली हैं, तो आप वो लगा लीजिए, वो तो और भी सुंदर लगेंगी। तो देखिए फ्रेंड, मेरे पास ये नॉर्मली बिंदी थी तो मैंने आपको ये नॉर्मली बिंदी ही लगा के दिखा दी है। अब इन कंगन का लुक पहले से ज़्यादा चेंज हो चुका है, यानी कि पहले से ज़्यादा खूबसूरत ये लग रहे हैं। तो आशा करती हूँ फ्रेंड ये वाला टॉपिक तो आपको सबसे अच्छा लगा होगा आज की वीडियो में। कुछ नया था तो नया नया ट्राई करते रहना चाहिए फ्रेंड। खाली बैठे रहने से अच्छा कि थोड़ा सा दिमाग चलाएं अपना और अपने कामों को आसान बनाएं और अपनी मनी सेविंग भी करें। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैंने अपने कंगनों को बिल्कुल एकदम न्यू लुक दे दिया है। अब देखते हैं फ्रेंड एक और आइडिया। अक्सर होता है क्या, हम सब ना ये जो रील होती है ना इस तरीके से किसी भी डिब्बे वगैरह में भर के रख देते हैं, लेकिन होता यह है कि ये बहुत जल्दी से घुल मिल जाती हैं, इनके धागे आपस में उलझ जाते हैं। और जब हम इन्हें यूज करने के लिए बैठते हैं तो हमें पता चलता है इनके धागे पहले से इतने उलझे हुए होते हैं कि हम या तो इन्हें सुलझाने के लिए बैठते हैं और सुलझते तो है नहीं, फिर हमें उतना ही धागा वेस्ट करना पड़ता है, कट करके निकाल देना पड़ता है, तभी जाके हमें धागा यूज करने के लिए मिल पाता है। तो इस तरीके से अगर आप रील को रखेंगे, जैसे मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, तो गारंटी है आपका धागा कभी भी नहीं उलझेगा, ये मैं कह सकती हूँ, क्योंकि हम यहाँ पर करेंगे पुरानी बिंदी का यूज। तो सबसे पहले मैं सुई वगैरह जो है ना इसकी निकाल के रख देती हूँ साइड में, और इसके जो धागे के सिरे हैं ये भी मैंने अच्छे से लपेट दिए हैं। ये देखिए फ्रेंड, अब इस तरीके से अगर मैं फिर दोबारा रखूँगी तो फिर इसके धागे जो ना उलझ जाएंगे, खुल जाएंगे, क्योंकि वो ओपन है, खुले हुए हैं। लेकिन हम करेंगे क्या, ये पुरानी जो बिंदी है जो मैं रखे रहती हूँ अपनी स्टोर करके, उन्हीं का मैं यूज करूँगी यहाँ पर। तो मैंने ये छोटी वाली बिंदी ली है, आप बड़ी भी ले सकते हैं, जैसी बिंदी है आपके पास वो ले सकते हैं।
तो बस यहाँ पर मैं एक बिंदी ले रही हूँ और इस धागे को अच्छे से फोल्ड करूँगी और जो इस धागे का एंड होगा ना वहीं पर हम बिंदी चिपका देंगे। तो इसका जो धागे का एंड होगा वो चिपक जाएगा तो फिर खुलेगा नहीं, क्योंकि हमारी बिंदी में चिपकन होती है, गोंद होता है, तो वो धागे के साथ अच्छे से चिपक जाएगी बिंदी। फिर ये मतलब कि खुलेगी नहीं, जब आप बिंदी हटाएंगे ना तभी ये धागा आप निकाल पाएंगे, वैसे अपने आप तो नहीं खुलेगी, ये मैं कह सकती हूँ। तो यहाँ पर देखिए सारी की सारी रील पर मैं ये बिंदी चिपका कर रख देने वाली हूँ, क्योंकि भाई धागा वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे दो काम हो जाएंगे, हमारा धागा भी ख़राब होने से बच जाएगा और जो हमारी पुरानी बिंदी है ना वो भी यूज में आ जाएंगी। तो फ्रेंड आज के बाद बिंदी को फेंकेगा तो बिल्कुल भी मत। जब भी आप बिंदी को यूज कर लेती हैं तो माथे पर सर उतार के किसी भी एक खाली पैकेट में आप जमा करते रहिएगा और फिर इन तरीके से आप उनको रियूज दोबारा से कर सकती हैं। अब देखिए फ्रेंड ये, ये जो हमारी रील है ना कैसे भी पड़ी रहेंगी ना तो इनके धागे बिल्कुल भी उलझने वाले नहीं हैं। ये देखिए क्योंकि हमने इस पर बिंदी लगा दी है, इसका जो एंड था बिल्कुल एकदम फिक्स हो गया है धागे का, तो बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। अब इतना काम तो मैंने फ्रेंड ये कर लिया है कि हमने सारी की सारी रील के धागे सेट कर दिए हैं पुरानी बिंदी से। अब हम करेंगे इनको रखें कैसे, तो हम क्या करेंगे इसका बहुत अच्छे से मैं यूज बताऊंगी, इनको ऑर्गेनाइज करने का एक बहुत अच्छा सा तरीका बता रही हूँ। देखिए फ्रेंड अब मैं करूँगी क्या, या तो आप इस तरीके से उठा के ना इस डिब्बे में भी डाल सकते हैं, जैसे डिब्बा है इसमें भी रख सकते हैं, या फिर जैसे मैं यूज करूँगी इन दवाई के बॉक्स को आप वैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दवाई के बॉक्स भी हमारे घरों में खूब मिल ही जाते हैं पड़े हुए, तो उनको फेंकने से अच्छा है कि आप रील को ऑर्गेनाइज करने में यूज कर लीजिए। देखिए फ्रेंड इस तरीके से आप इसमें रील वगैरह रख लीजिए। वैसे एक वीडियो मैंने आपको इन दवाई के खाली पैकेट का यूज और बताया था, इसमें मैंने बैंगल वगैरह भी रख के दिखाए थे आपको, चूड़ी वगैरह भी आप इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकती हैं आपकी, तो आपकी चूड़ियाँ भी सेफ हो जाती है इसमें। या फिर देखिए इस तरीके से रील रखेंगे तो कितने अच्छे से हमारी रील इसमें ऑर्गेनाइज हो गई हैं, और जब आपको ज़रूरत लगे तो आप निकाल के यूज कर लीजिएगा, है ना बेस्ट सा ऑप्शन। बस आप इसे कहीं पे भी रखिएगा, आपकी रील ना तो गुम होंगी और ना ही ये उलझेंगी और देखने में भी थोड़ी सी यूनिक लगेंगी, व्यवस्थित रहेंगी। अब देखिए फ्रेंड इन सुई को भी हम ऑर्गेनाइज कर लेते हैं, कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। चाहे तो आप इसे किसी छोटी सी डिब्बे में भर के भी रख सकते हैं सुई वगैरह को, या फिर आप करेंगे क्या, जैसे मैं इसे रखने वाली हूँ वैसे भी कर सकते हैं। तो मैंने ये टेप लिया है और इस टेप को ना मैं थोड़ा सा कट कर लूँगी, बस थोड़ा सा हमें टेप चाहिए होगा यहाँ पे, और इस टेप के द्वारा ही ना मैं इन सभी की सभी सुइयों को ना इसमें सेट कर दूँगी। तो ऐसा करने से ये होगा कि हमारी जो रील होंगी और ये सुई होंगी ना, हमें सब एक ही जगह पर मिल जाएंगी, इधर उधर हमें खोजने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। वैसे आप इन्हें किसी डिब्बे में भी भर के रख सकते हैं और भी अच्छी बात है, लेकिन मैंने इसी में चिपका दी है ये टेप से, तो ये खिसकेगी नहीं, बिल्कुल भी नहीं गिरेंगी, क्योंकि बहुत अच्छे से ये सेट हो जाते हैं। जब आपको ज़रूरत लगे तो आप यहाँ से निकाल कर सुई को यूज कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, है ना, तो जब ज़रूरत लगे हमें सिलना है तो सुई यहाँ से ले लीजिएगा और फिर दोबारा से इसी में टेप में आप फिक्स करके रख दीजिएगा। आशा करती हूँ ये टॉपिक भी अच्छा लगा होगा।
अब देखिए फ्रेंड, इसका यूज मैं करूँगी बिंदियों का मशीन में, और मशीन में कैसे यूज करना है मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड, मशीन में हम ऑयल डालते हैं और ऑयल डालने के बाद जो इसके छोटे छोटे से छेद होते हैं ना, उसमें धूल बैठती है। तो हम वैसे तो मशीन की अच्छे से डस्टिंग कर देते हैं, क्लीनिंग कर लेते हैं, लेकिन जो इसके छोटे छोटे से हॉल होते हैं ना, इसकी क्लीनिंग हम नहीं कर पाते, जिससे कि हमारी मशीन बहुत जल्दी जाम हो जाती है, ख़राब हो जाती है, धागा तोड़ती है और बहुत सारी प्रॉब्लम हमारी मशीन में आ जाती हैं। तो आप पुरानी बिंदियों को ना सारे के सारे होल पर इस तरीके से चिपका के रखेंगे ना, तो इसमें कोई भी डस्ट वगैरह नहीं जाएगी। और आपको जब दोबारा से मशीन में ऑयलिंग करनी हो तो आप इन बिंदियों को हटाकर दोबारा से ऑयलिंग कर लीजिए और फिर दोबारा चिपका दीजिए। है ना बेस्ट सा idea फ्रेंड। तो मैं ये idea यूज करती रहती हूँ, तो मैं इसीलिए आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। अब देखिए फ्रेंड, जितने भी इसमें हॉल थे मशीन में वो सब कवर हो गए हैं, इसमें डस्ट वगैरह कुछ भी नहीं जाएगी और आपको इसकी डीप क्लीनिंग करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी मशीन की, क्योंकि यहाँ से हम क्लीनिंग नहीं कर पाते हैं, केवल हम मशीन को नीचे से ही क्लीन कर पाते हैं या फिर साइड से, पहिए के साइड से हम ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन कर पाते हैं। अगर आप इस तरीके से बिंदियों से कवर करके रखेंगे इन हॉल को, तो इनमें ना तो डस्ट जाएगी और ना ही आपको क्लीनिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपकी मशीन ख़राब होगी। तो यहाँ पर ना आप पुरानी बिंदियों का यूज मशीन में भी कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड, एक idea और देखते हैं सिंक में इनका यूज कैसे करना है। तो हम लेडीज़ों को मतलब कि एक आदत होती है कि हम ना सिंक को रात में क्लीन करके सोते हैं, और सोना भी चाहिए फ्रेंड, क्योंकि सिंक को कभी भी रात में गंदा छोड़ना नहीं चाहिए, जिससे कि ये होता है कि हमारे जो घर में क्लीनिंग रहती है ना अच्छे से, तो हमारी किचन गंदी नहीं रहती, उसमें कीड़े वगैरह जो होते हैं ना बहुत कम आते हैं। लेकिन आपको करना क्या है, देखिए मैं आपको बता देती हूँ। इस तरीके से सबसे पहले आपको सोने से पहले सिंक को क्लीन करनी है और क्लीन करने के बाद उसे कपड़े से पोंछनी है, जैसे मैं पोंछ के दिखा रही हूँ इस तरीके से फ्रेंड। अब हम करेंगे क्या, इस तरीके से हमने ये पोंछ दी है और पोंछने के बाद इसके बाद हमें यूज करना होगा इसमें बिंदी का। हाँ फ्रेंड, बहुत अच्छे से आप बिंदी का यूज कर पाएंगी इसमें, अगर आप इसे अच्छे से क्लीन कर देती हैं, पोंछ देती हैं। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें करना क्या होगा, हमें लेना होगा सोडा। इस तरीके से खाने वाला सोडा तो हमारे किचन में रहता ही है, तो आप सोडा ले लीजिए या फिर नमक वगैरह ले लीजिए या फिर विनेगर है आपके किचन में तो वो ले लीजिएगा। इनमें से कोई सी भी चीज़ है ना वो आपको ले लेनी है और इस तरीके से सिंक के पाइप में डाल देनी है इस तरीके से, जैसे मैं डाल रही हूँ। तो जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो किचन में वो आप ले लीजिएगा, कोई बात नहीं है। अब आपने इतना काम तो कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर सोडा डाला है क्योंकि मेरे पास सोडा था तो मैंने सोडा डाल लिया, आप नमक भी डाल सकते हैं, कोई बात नहीं है। अब आपको करना क्या है, देखिए जो बिंदी है ना ये आपने ले लेनी है और इसका यूज करना है आपने इस जाली में। देखिए फ्रेंड, जाली में ना छोटे छोटे से ये छेद होते हैं, तो इन छेद को आपको इस बिंदी से रात में कवर कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। फिर इसके बाद आप ना निश्चिंत होकर सो जाइए, ना तो आपके किचन से सिंक से कहीं से भी बदबू आएगी और ना ही कीड़े मकोड़े आने की टेंशन रहेगी फ्रेंड। हाँ, बहुत अच्छी सी टिप्स है, क्योंकि यहाँ से कीड़े मकोड़े बहुत जल्दी आते हैं, कॉकरोच वगैरह आ जाते हैं, जिससे कि हमारे घर में बीमारी वगैरह फैलती है। क्योंकि कीड़े मकोड़े कॉकरोच जो होते हैं ना वो पूरे किचन में घूम जाते हैं और हमें बहुत जल्दी बीमारी होने की आशंका बनी रहती है। तो फ्रेंड, आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यही आज की वीडियो में छोटे-छोटे से टिप्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। और इन पुरानी बिंदियों को आप फेंकेगा बिल्कुल मत, इकट्ठा करके रखिएगा फ्रेंड और यूज कर लीजिएगा। फिर आपने ये जाली रख देनी है सिंक में और आराम से सो जाना है। फिर मिलूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।